हेलो सिविल इंजीनियर्स, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ये जो है चेयर्स के बारे में। जब हम लोगों की डबल मैश होती है, ये आप लोग देख सकते हैं ये बॉटम मैश है एंड ये आप लोग देख सकते हैं ये टॉप मैश है। जब दो लेयर्स हो जाती है तो उसको इक्विडिस्टेंस जो डेप्थ है मेंटेन करने के लिए एंड ये जो टॉप स्टील है, टॉप जो बास है एक्स एंड वाई डायरेक्शन का, उसका लोड कैरी करने के लिए हम लोग प्रोवाइड करते हैं चेयर्स। ये आप लोग देख सकते हैं, ये जो है मैं आप लोगों को स्टार्टिंग से बताऊं, ये आप लोग देख सकते हैं ये एल है, ये आप लोगों का हेड है, ये विड्थ है एंड ये इस टाइप से ये आप लोगों की एक चेयर है। तो आप लोग देखेंगे अगर प्रॉपर विजिबल होगा, आप लोगों को मैं बता दूं पूरे फ्रेम में देखेंगे फ्रेंड्स, ये यहाँ से ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाके ऐसे जाके इस टाइप से आप लोगों की एक जो है ये चेयर्स है। ये चेयर्स का जो मेन फंक्शन है, ये जो टॉप की बार को है डिस्टेंस मेंटेन करना है। अगर पाइल है, Pile cap की डिस्टेंस, फुटिंग है तो फुटिंग की टॉप एंड बॉटम बार की डिस्टेंस, स्लैब है तो स्लैब में जो टॉप एंड बॉटम बार की डिस्टेंस को मेंटेन करके रखता है। तो ये जो चेयर्स है फ्रेंड्स, एक मीटर में आप लोगों की एक चेयर एटलीस्ट प्रोवाइड होनी चाहिए और एज पर रिक्वायरमेंट जैसे होगी उस टाइप से भी आप लोग प्रोवाइड कर सकते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं ये जो चेयर्स है इस टाइप से आप लोगों को प्रोवाइड करना है। एंड ये जो चेयर्स है फ्रेंड, इसकी डाया जो है आप लोगों की जो मेन बास होगी इक्वल 25 mm है, तो अगर 25 mm मिनिमम आप लोगों को रखना है। जो आपकी डाया होगी बार की वो सेम डाया आप लोगों को रखना है या minimum 25 mm for footing and big pile caps. And जो आप लोग स्लैब्स, जो छोटे स्लैब्स होते हैं उसमें मिनिमम आप लोगों को 10 mm डाया की चेयर्स प्रोवाइड करना है। तो ये जो है फ्रेंड्स ये Pile cap है, ये बहुत 600 एम क्यूब का Pile cap है फ्रेंड्स। ये Pile cap में नंबर ऑफ जो टॉप एंड बॉटम बार्स को मेंटेन रखने के लिए, इक्विडिस्टेंस मेंटेन रखने के लिए हम लोगों ने ये चेयर्स प्रोवाइड किया हुआ है। ये चेयर्स फ्रेंड्स आप लोगों को ड्राइंग में नहीं दिया रहता है, ये आप लोगों को as per site conditions provide करना है। एंड ये टॉप की जो लेयर्स है उसको मेंटेन करना है, नहीं तो क्या होगा, ये आपका टॉप में जो कवर होता है, ये आप लोग देखेंगे ये जो टॉप में कवर होगा 50 mm, 75 mm, तो वो मेंटेन नहीं होगा। तो ये मेंटेन करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जो चेयर्स प्रोवाइड करते हैं। तो होप सो फ्रेंड्स आप लोगों को एक बेसिक क्लियरेंस हो गया होगा कि चेयर्स हम लोग जब डबल मैश होता है, डबल मैश में चेयर्स किस टाइप से प्रोवाइड करते हैं। So thank you so much guys for watching this video.